हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने चैनल har din technical पर। आशा करता हूँ आप लोग अच्छे ही होंगे।
भाइयों, आपके लिए एक नया सर्किट लेके आए हैं फिर से आज, और ये सर्किट काफ़ी डिमांडिंग था। कई बार लोग कमेंट भी कर चुके थे कि 100 प्लस 100 वाट का एक circuit diagram दीजिए, तो किन्हीं कारणों से नहीं बना पा रहा था, तो आज जब टाइम मिला तो इसे बना के कंप्लीट कर लिया है। और ये को, कोई प्रोफेशनल देखिए तो नहीं है सर्किट, आप डीआईवाई कह सकते हैं कि 100 प्लस 100 watt stereo जो डीआईवाई आपको मिलेगा वो आप बना के चेक कर सकते हैं, जिससे कि आपको आगे आने वाले सर्किट आसानी से समझ आ जाएंगे और इसी बेस पे वो बनते हैं। तो हालांकि कुछ मेरे दोस्त हैं, मेरे भाई हैं जो बना के टेस्ट भी करते हैं, फीडबैक भी देते हैं कि हाँ सर्किट सही चला है। और कुछ मेरे भाई ऐसे हैं जो बनाते हैं, डीआईवाई में प्रॉब्लम आती है कहीं पे, क्योंकि डीआईवाई प्रोजेक्ट होते ही ऐसे हैं कि जिनमें थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स आती रहती हैं और वो हमें सॉर्ट आउट करनी होती हैं, क्योंकि हम पहली बार कर रहे होते हैं तो हमें पता भी नहीं होता है इतना। तो देखिए वो अलग बात हो गई। तो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करने के लिए आप मेरे व्हाट्सएप ग्रुप पे भी ज्वाइन कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, मेरी जितनी हेल्प हो सकेगी मैं कर दूंगा। तो ये तो हो गया। और मैं धन्यवाद करना चाहूँगा उन भाइयों का जो दिल से मुझे सपोर्ट कर रहे हैं और जो चैनल के साथ जुड़े हुए हैं, मेरे हर वीडियो को देखते हैं, अप्रिशिएट करते हैं। तो मेरा भी मन लगता है कि मैं उनके लिए नए नए सर्किट लेके आऊँ और अच्छी तरह से एक्सप्लेन करके उन्हें समझा पाऊँ किस तरह के सर्किट हैं और कैसे ये काम कर रहे हैं। तो आपका भी इसमें फ़ायदा होगा, मेरा भी मन लगा रहेगा। चलिए, आप लोग सीख रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन मैंने पिछले वीडियो में जैसे बताया था कि किसी भी गरीब से नाजायज़ पैसे की मांग ना की जाए रिपेयरिंग के टाइम पे, तो भगवान भी देखता है उसे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, क्योंकि रिपेयरिंग वाला किस्सा हम किसी दिन बताएंगे। एक रिपेयरिंग वाले भाई थे उनका, तो कैसे नाजायज़ लोगों को सता सताते थे, एक तरह से पैसे ज़्यादा लेना वही होता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, जब बाकी ज़्यादा टाइम नहीं लगाते। और जो भाई चैनल पर नए आते हैं वो सब्सक्राइब कर सकते हैं, वरना सिर्फ लाइक और कमेंट तो कर ही दिया करें, ठीक है। तो देखिए यहाँ सबसे पहले हम ले लेंगे ऊपर एक पॉजिटिव लाइन जो कि 35 प्लस वोल्ट रहेगी हमारी, और नीचे नेगेटिव, जैसे कि हर सर्किट में मैं ड्रॉ करता हूँ। ये प्लस थर्टी फाइव, सॉरी ये माइनस थर्टी फाइव वोल्ट हो जाएगी हमारी, ठीक है, प्लस वाली ऊपर है। और बीच वाली ये लाइन जो मैं लेता हूँ वो ग्राउंड या ज़ीरो वोल्ट होती है।
ठीक है, तो इस बार हम थोड़ा सा अलग से इनपुट करेंगे, इस तरफ से इनपुट करके चलेंगे। तो यहाँ एक ट्रांजिस्टर ले लिया है मैंने, जिसके आगे नंबर 557 रहेगा। इसका पिन कॉन्फ़िगरेशन हम एक बार देख लेते हैं। तो कलेक्टर बेस और एमीटर कुछ इस तरह से दिखता है। ये एक पीएनपी ट्रांजिस्टर है। ठीक है, तो इनपुट हम लेके चल लेते हैं इसके हिसाब से। देखिए इनपुट यहाँ पहले लिख दिया है, क्योंकि हाँ एक बात ये मैन होती है कि कुछ भाई मेरे वीडियो देखने के बाद में ये पूछते हैं कि इसमें इनपुट कहाँ देना है। तो मान लीजिए इसमें भले ही मैंने इनपुट ना लिखा हो, लेकिन वीडियो बताते बनाते टाइम पे मैं बोलते टाइम पे बताता ज़रूर हूँ कि आपको इनपुट कहाँ देना है और कैसे देना है। तो आप कंप्लीट वीडियो देखें तो ही आपको समझ आएगा कि इनपुट कहाँ दिया जाता है और कहाँ हमने बोला है। अगर आपको सिर्फ स्किप कर कर के वीडियो को देखेंगे तो आपको समझ नहीं आएगा, फिर आपकी कमेंट करने का भी कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि मैं बता चुका हूँ कि अगर मैंने वीडियो बताया है कि इनपुट कहाँ देना है, उसके बाद भी अगर कोई पूछता है तो फिर मैं कमेंट का जवाब नहीं दूंगा उसका। चलिए वो बात अलग है, यहाँ हम इनपुट ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये यहाँ एक वन माइक्रोफैराड के कैपेसिटर के थ्रू, जो कि पोलराइज्ड है, तो नेगेटिव पॉइंट हमारा इस तरफ बाहर की तरफ रहेगा और पॉजिटिव ट्रांजिस्टर की तरफ रहेगा। ठीक है, वन माइक्रोफैराड, और ये सीधे बेस पे चला जाएगा। जैसा कि इसका कॉन्फ़िगरेशन है, pin configuration collector base emitter. ठीक है, तो ये बेस पे कनेक्ट हो गया। इसके साथ ही एक रेजिस्टेंस हमारे ग्राउंड के साथ कनेक्ट हो जाती है और ये बाईस के की रेजिस्टेंस रहेगी, ट्वेंटी टू के। ठीक है, तो यहाँ ये इनपुट का कंप्लीट होता है। अब यहाँ हम दिखा देते हैं, क्योंकि ग्राउंड के साथ भी हमें देना होता है, तो ग्राउंड का हम और एक ले लेते हैं वायर। तो आपको ग्राउंड यहाँ जोड़ना है, इनपुट सिग्नल यहाँ जोड़ना है। अब इससे भी सरल तरीका और कोई हो तो मुझे बताने, ये बता दिया है कि आपको इनपुट यहीं देना है दो पॉइंट्स पे। ठीक है, तो आगे देख लेते हैं। अब ऐसा ही सेम एक ट्रांजिस्टर में और चाहिए होगा तो उसे ले लेते हैं, नंबर सेम ही रहेगा 557, और इन दोनों के एमीटर को हमें आपस में जोड़ना होगा। जैसे कि ये लास्ट वाला पॉइंट एमीटर है, देख रहे हैं, तो इसका ये पॉइंट एमीटर रहेगा और इसका ये एमीटर रहेगा। तो चलिए इन्हें जोड़ लेते हैं आपस में, पहले ये जोड़ लिया। अब इस पर हमें पॉजिटिव सप्लाई लानी होती है, कुछ एमीटर को हमें पॉजिटिव सप्लाई देनी रहेगी, तो वो एक रेजिस्टेंस के थ्रू आएगी, जो कि 47 के की रेजिस्टेंस यहाँ जो दिख रही है आपको 47 के, तो इसके थ्रू हम ले जाएंगे और इनके एमीटर्स पे जोड़ देंगे ले जाके। अब यहाँ से कुछ पॉजिटिव सप्लाई यहाँ आपको मिल जाती है। तो चलिए इसके अब हम कलेक्टर को जोड़ लेते हैं, जो कि एक इस वाले का कलेक्टर जो रहेगा हमारा वो डायरेक्ट जुड़ा रहेगा इसके साथ में, और इस वाले के साथ में हमें फर्स्ट वाले के साथ में एक रेजिस्टेंस जोड़नी रहेगी। तो देखिए यहाँ एक रेजिस्टेंस हम जोड़ लेते हैं, फोर के सेवन की रेजिस्टेंस रहेगी, और यहीं से हमें एक सिग्नल के लिए आउट मिलता है आगे के लिए। तो आउटपुट सिग्नल जो मिलेगा वो हमें यहीं से मिलता है। ठीक है, तो ये हो गया। अब ये चला जाता है सिरा हमारा एक ट्रांजिस्टर है बी डी सीरीज़ का, B D one thirty nine, तो यहाँ इसके उसके बेस पे चला जाता है। तो चलिए इसकी भी पिन कॉन्फ़िगरेशन एक बार देख लेते हैं किस तरह की है। तो B D one thirty nine है। देखिए यहाँ पे इसका एमीटर, कलेक्टर और बेस इस तरह से है और यहाँ उल्टा लगाया हुआ है तो बेस इस तरफ आ जाता है। तो यहाँ से जो भी सिग्नल हमें कहीं मिलता है तो हम ट्रांजिस्टर के बेस पे ही देते हैं, जैसा कि पिछले सारे वीडियो में बता चुका हूँ, लेकिन जो भाई नए हैं उनके लिए भी रिपीट कर दे रहा हूँ एक बार कि हमने इसके बेस पे दे दिया। अब सिग्नल यहाँ से एम्पलीफाई करने के लिए क्या होता है, हमें नेगेटिव सप्लाई भी देनी पड़ेगी और इससे हमें प्रोसेस करके सिग्नल भी आगे मिलेगा। तो देख लेते हैं, देखिए यहाँ क्या होगा, टू के की टू के टू की रेजिस्टेंस के द्वारा, और यहाँ दो आपको डायोड लगाने पड़ेंगे, फास्ट स्विचिंग डायोड रहेंगे ये one N four one four eight. तो यहाँ दो डायोड इसके सीधे कलेक्टर के साथ जुड़ जाते हैं। तो देख लेते हैं, नंबर भी लिख देता हूँ, one N four one four eight diode. और आम बोलचाल भाषा में इसे I N भी बोल देते हैं, तो वो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, आपका लास्ट वाला डिजिट जो है वो सेम होना चाहिए। कभी मैंने स्टार्टिंग की वीडियो में बोला हुआ भी है कि I N, तो वो वन है, लेकिन कई बार लगता है बोलने में हम लोग उसे I N बोल देते हैं। बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं, लेकिन उससे इतना फ़र्क नहीं पड़ता, लास्ट वाले हमारे डिजिट सेम होनी चाहिए, जैसे कि यहाँ है फोर वन फोर एट, ठीक है। ये एक हाई स्विचिंग डायोड होता है, फास्ट स्विचिंग के लिए यूज़ किया जाता है। आगे देख लेते हैं, तो देखिए इसका जो एमीटर रहेगा वो डायरेक्ट हमारा नेगेटिव सप्लाई से जुड़ा रहेगा। और इसी तरह से ऊपर भी हम देखें तो एक one B D one thirty nine यहाँ ऊपर की तरफ लगा रहेगा, और इसका भी कुछ ऐसा ही है सेम, इसकी जो हमें <clears throat> सिग्नल मिलेगा वो हम इसके बेस पे दे देंगे, और इसका जो कलेक्टर रहेगा वो पॉजिटिव सप्लाई से डायरेक्ट जुड़ा रहेगा। देखिए यहाँ, यहाँ इसका एमीटर हमें नेगेटिव से जुड़ा था, कलेक्टर पे यहाँ पॉजिटिव सप्लाई आई थी, वैसे ही इसके कलेक्टर पे भी पॉजिटिव सप्लाई ही आई है और यहाँ से हमें आउट मिल जाएगा। तो वो आगे देख लेते हैं किस तरह से। तो यहाँ से जो हमें आउट मिलेगा वो सीधे हमारा बावन सौ पे चला जाएगा। अब बावन सौ का कलेक्टर जो होता है वो डायरेक्ट हमारा पॉजिटिव सप्लाई से जुड़ा रहता है, ठीक है। तो ये इस तरह से हो गया। और आगे का देखें तो इसके भी हमें कलेक्टर से ही आउट मिलेगा। यहाँ हमें जो आउट मिल रहा था एमीटर से मिल रहा था, यहाँ हमें कलेक्टर से आउट मिलेगा, ठीक है। और इसके जो बेस पे आया था वो भी सिग्नल यहीं से मिल रहा था, लेकिन क्या होता है कि ये पुश-पुल टाइप का है, एक नेगेटिव पॉजिटिव जो पल्स रहती है उसको रेक्टिफाई करने के लिए, या रेक्टिफाई नहीं सॉरी उसे एम्पलीफाई करने के लिए। तो आगे देख लेते हैं, यहाँ पे एक ये दोनों एन पी एन ट्रांजिस्टर्स थे, यहाँ पी एन पी ट्रांजिस्टर आ जाएगा बी डी वन फोर्टी। तो चलिए देख लेते हैं इसे, बी डी वन फोर्टी लिख दिया जैसे कि हमने, तो यहाँ से इसके बेस पे आ गया सिग्नल। अब इसका जो कलेक्टर रहेगा वो डायरेक्ट नेगेटिव से जुड़ा रहेगा। इन नेगेटिव का जो कलेक्टर था हमारा वो डायरेक्ट पॉजिटिव से जुड़ा हुआ था, मान के एन पी एन का, और पी एन पी का जो कलेक्टर है वो डायरेक्ट हमारा नेगेटिव सप्लाई से जुड़ा रहता है। ये एन पी एन और पी एन पी का ये अंतर है। तो अब इसका सिग्नल जो हमें मिलेगा वो हमें एमीटर से आउट मिलेगा और ये सीधे चला जाएगा 1943 के बेस पे, जैसा कि यहाँ दिखा दिया है। और इसका जो कलेक्टर रहेगा वो डायरेक्ट हमारा नेगेटिव सप्लाई से जुड़ा रहता है। और जो हमें अब फाइनल आउटपुट मिलेगी वो इसके एमीटर से मिलेगी। तो एमीटर पे एक रेजिस्टेंस लगी रहेगी, आप 0.33 या फिर 0.22 या फिर इसके आसपास जो भी रेजिस्टेंस मिलती है आपको 0.33 उसके आसपास आप लगा सकते हैं। तो यहाँ मैंने फाइव वॉट में रहेगी ये, तो लिखा तो नहीं है लेकिन 0.33 वॉट आप लगा सकते हैं। एक शंट रेजिस्टेंस होती है। और इसके लग जाने के बाद में क्या होता है, अब ये देखिए एक तरह से सर्किट ये पूरा हो गया है, लेकिन अभी सेकंड वाला ट्रांजिस्टर जो है हमारा उसका बेस बचा हुआ है। तो ये सर्किट अभी एक तरह से इनकम्प्लीट है, अभी ये चलेगा नहीं। तो इसे और देख लेते हैं। देखिए यहाँ से हम फीडबैक वाली लाइन ले लेते हैं जैसा कि यहाँ दिखाया, और इस पर एक रेजिस्टेंस लगी रहेगी 220 के, ठीक है। अब ये रेजिस्टेंस जो होती है वो आपकी फीडबैक रेजिस्टेंस कहलाती है। कई बार सर्किट में आपने सुना होगा फीडबैक रेजिस्टेंस, वो यही होती है। और इसका गेन से सीधा सीधा लेना देना होता है। अगर आप इसका रेजिस्टेंस की वैल्यू कम रखेंगे तो आपका गेन कम मिलेगा, और इस रेजिस्टेंस की वैल्यू ज़्यादा रखेंगे तो आपको गेन ज़्यादा मिलेगा। और वो सर्किट के हिसाब से डिसाइड किया जाता है। ऐसा नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा वैल्यू बढ़ा दें किसी भी सर्किट में तो ज़्यादा मिलने लगेगा, तो उसके कुछ लॉसेस भी रहते हैं। तो एक कैलकुलेटेड वैल्यू रहती है, उसी के आसपास आप लगा सकते हैं, थोड़ा बहुत फिर बदल कर सकते हैं, उसके आसपास की वैल्यू ही रखें, ठीक है। तो अब यहाँ से ये सीधा चला जाएगा हमारे बेस पे, ठीक है, एक 220 के के रेजिस्टेंस के थ्रू बेस पे चला जाएगा और यहीं से एक कैपेसिटर में और जाएगा। तो देख लेते हैं, तो ये कैपेसिटर जो रहेगा ये 10 माइक्रोफैरेड का कैपेसिटर रहेगा, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं। और इसके साथ एक रेजिस्टेंस सीरीज में जुड़ी रहती है फोर के सेवन की, और ये साथ ही ग्राउंड से कनेक्ट हो जाती है। तो ये इस तरह से ग्राउंड से कनेक्ट हो जाती है। ये यहाँ आपका सर्किट ये बन जाता है। अब ये सर्किट तो काम करेगा, लेकिन क्या है इसमें हमारा जोबल नेटवर्क प्रोटेक्शन नहीं है, जैसा कि मेरा लास्ट वीडियो था तो उसमें जोबल नेटवर्क प्रोटेक्शन नहीं था, तो इसमें जोबल नेटवर्क प्रोटेक्शन ऐड कर देते हैं। यहाँ पहले मैं स्पीकर दिखा देता हूँ आपको, जैसे कि ये स्पीकर है, तो ये हमारी ग्राउंड वाली लाइन है जो कि माइनस से जुड़ी रहेगी, और पॉजिटिव वाली है जहाँ मैंने वॉयलेट शो कर रखी है, तो ये जुड़ जाती हैं दोनों। अब जोबल क्या होता है, इन दोनों पे ही स्पीकर लाइन पे ही लगता है, ज़्यादा क्लियरेंस हो जाए इसलिए मैंने यहाँ स्पीकर भी ड्रॉ कर दिया है। तो देखिए यहाँ पॉजिटिव से एक टेन ओम का रेजिस्टेंस आपको लेना है, उसके सीरीज़ में एक वन ज़ीरो फोर का आपको पी एफ जोड़ना है और वहाँ से वो सीधा नेगेटिव के साथ जुड़ जाता है। तो बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है जोबल नेटवर्क में, क्योंकि जितना आप देख रहे हैं यहाँ पे ये जोबल नेटवर्क ही है। तो इस तरह से ये कंप्लीट हो जाता है और सर्किट को आप टेस्ट कर लें। मैंने तो अभी टेस्ट नहीं किया इसे, अगर आप लोग बनाने में कुछ प्रॉब्लम आती है आप लोगों को तो मैं ज़रूर टेस्ट करके बताऊंगा। बाकी आप चलाएंगे तो चल ज़रूर जाएगा ये, और अगर कमेंट करेंगे तो इसका टेस्टिंग वीडियो भी मैं डाल दूंगा जल्दी ही। और <clears throat> ये था आज का वीडियो, उम्मीद है आप लोगों को पसंद आया होगा। तो चैनल को सपोर्ट करते रहिए, लाइक कमेंट तो कर ही दिया करें, और कहाँ से कौन देख रहा है मेरा भाई वो तो लिख ही देते हैं। और चैनल को सपोर्ट करने के लिए दिल से धन्यवाद। ये था आज का वीडियो, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।